नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आपका visionpoint के इस कोचिंग क्लास में, जिसमें हम आज बात करने वाले हैं delhipoliceconstable जो कि निकला है फॉर्म। आपको पता ही है 1 सितंबर को निकला था 2023 को और 30 सितंबर 2023 तक लास्ट फॉर्म था। I hope आप भर लिए होंगे। तो चलिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आंसर को कुछ हम डाउट सॉल्व करते हैं जो कि G S, G S, GK, GS से आपका होने वाला है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं मैं अपने बारे में, तो आप जानते हैं visionpoint है जो कि नीम चौक न्यू delhi में है। और visionpoint क्या करता है, visionpoint आपको डाउट सॉल्व करता है, क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ तक के बच्चों को कोचिंग देता है और आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस वाले के लिए अलग-अलग फैकल्टी के टीचर्स हैं जो कि खुद ने नीट की प्रिपरेशन कर करके उनको क्लेरिफाई किया है। और उसके अलावा मैं आपको बता दूं, आपको आर्ट्स के भी जो आपके टीचर होंगे वो भी वेल क्वालिफाइड होंगे और कॉमर्स के बच्चों को तो मैं खुद पढ़ाता ही हूँ, आप जानते ही हैं। तो इससे पहले हम मैं आपको बताऊं, पढ़ाना स्टार्ट करूं तो उससे पहले मैं आपको बता दूं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर दबा के कीजिएगा। और मैं आज पढ़ाने वाला हूं आपको delhi police GK के कुछ 10-12 क्वेश्चंस और इसके क्वेश्चंस के आंसर आपको लास्ट के पेज पे मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज के क्वेश्चंस। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, तो चलिए हम शुरू करते हैं। और कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सअप मैसेज आपको देखिए सामने दिया हुआ है, आपका नंबर दिया हुआ है, visionpoint का एड्रेस पिन कमेंट में दिया हुआ है, आप वहां भी जा करके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं पहले क्वेश्चन की जो कि आपका आया हुआ है पेपर में। ये 2022 का क्वेश्चन है, ये जो आप देख पा रहे हैं ये आपका 2022 का क्वेश्चन है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो ये क्वेश्चन आया हुआ है, क्वेश्चन कह रहा है छाता धूप, छाता का संबंध किससे होता है? धूप से होता है। उसी प्रकार ओजोन जो आपका एक लेयर होता है ओ थ्री, उसका संबंध किससे है? तो आपको पता ही है कि ओजोन लेयर जो हमें प्रोटेक्ट करता है वो हमारा पराबैंगनी किरण जो होता है, जो कि सूरज की सनलाइट से आता है, उसको उससे बचाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम। दूसरा है आपका 210, 120, 60, 24 और 6। इसके बाद क्या देखिए, सबसे पहले देखिए 6 चौके 24 हो गया। उसके बाद देखिए आपका 210 दिया हुआ है, 210, 120, देखिए डायरेक्ट आपका 210 से 120 पे आ गया। तो इसमें कितने का आपका तो इसका आंसर है आपका बी। इसका आंसर क्या है आपका? बी है, जो कि जीरो आने वाला है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन है आपका तीसरा क्वेश्चन है, ये आपका 2017 में पूछा गया है और ये क्वेश्चन कह रहा है सैंतीस, इकतीस, छब्बीस, बाईस, उन्नीस, फिर सत्रह, उसके बाद वाट। तो देखिए पहले हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। देखिए सैंतीस है, सैंतीस और इकतीस के बीच में कितना डिफरेंस है? सैंतीस और इकतीस के बीच में डिफरेंस है आपका छः का। फिर इकतीस और छब्बीस के बीच में कितना डिफरेंस है आपका? इकतीस और छब्बीस के बीच में फाइव का डिफरेंस है। देखिए छः पाँच, फिर से छब्बीस से बाईस के बीच में कितना डिफरेंस है? चार का। तो देखिए छः पाँच चार, फिर देखिए बाईस और उन्नीस के बीच में कितना डिफरेंस है? तीन का। तो देखिए छः पाँच चार तीन, फिर देखिए उन्नीस से सत्रह के बीच में कितना डिफरेंस है? दो का। छः पाँच चार तीन दो। अब देखिए दो के बाद एक आता है तो सत्रह के बाद क्या आ जाएगा आपका? सत्रह के बाद आपका क्या आ जाएगा? एक का डिफरेंस, तो माइनस कर देंगे तो सोलह आ गया आंसर। इसके अलावा मैं अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ूं, ये देख सकते हैं ये क्वेश्चन कह रहा है पाँच दस सत्रह वाट सैंतीस। तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होने वाला है। तो इसका आंसर कैसे निकलेगा, चलिए ट्रिक लगाते हैं। देखिए पाँच है दस है, पाँच और दस कितने होते हैं, इनके बीच में डिफरेंस पाँच का, ठीक है। फिर दस और सत्रह के बीच में कितना डिफरेंस, सात का। फिर देखिए पाँच और सात मतलब पाँच और दो के बीच में पाँच और सात के बीच में कितना डिफरेंस, दो का। तो पाँच सात, फिर नौ का डिफरेंस डालिए, सत्रह और नौ कितने होंगे आपका, छब्बीस। तो इसका आंसर कितना हो गया आपका, छब्बीस आंसर हो गया। कैसे हो गया, देखिए पाँच के बाद दस आता है, पाँच का गैप, दस के बाद सत्रह आता है, फिर सात का गैप, सत्रह के बाद अगर मैं नौ का गैप लूँ तो छब्बीस, और नौ के बाद ग्यारह का गैप लूँ, ग्यारह और छब्बीस कितने होते हैं, सैंतीस। तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है बी। अगले क्वेश्चन की बात करें तो देख सकते हैं आपका अगला क्वेश्चन कह रहा है कि थ्री है, फाइव है, एट है, थर्टीन है, ट्वेंटी वन है, थर्टी फाइव, थर्टी फोर है, नेक्स्ट what. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम चेकआउट करते हैं कि थ्री और फाइव के बीच में कितने गैप, टू का। फिर फाइव और एट के बीच में कितने गैप, थ्री का। फिर एट और थर्टीन के बीच में फाइव का, देखिए टू थ्री फाइव। फिर थर्टीन और ट्वेंटी वन के बीच में गैप कितना, तो देखिए इसको कैसे निकालेंगे, बहुत ही सरल है ये है आज का आंसर। देखिए देखिए पहले हम बात करते हैं थ्री और फाइव के बीच में कितने का गैप है, टू का गैप है, ठीक है। और फाइव और एट के बीच में कितने का गैप है, थ्री का गैप है। एट और थर्टीन के बीच में कितने गैप है, फाइव का गैप है। थर्टीन और ट्वेंटी वन के बीच में कितने गैप है, एट का गैप है। और ट्वेंटी वन से लेकर थर्टी फोर के बीच में कितने का गैप है आपका, तेरह का गैप है। तो देखिए what next, तो बात करते देखिए टू और थ्री गैप है, टू और थ्री कितना हो गया, फाइव। अगला आपका देखिए फाइव का गैप एट हो गया, ठीक है। उसके बाद देखिए आठ पाँच तेरह। अब देखिए तेरह और तेरह और इक्कीस के बीच में कितना गैप है, आठ का। तो देखिए पाँच तीन आठ ये हो गया आपका, आठ का ये गैप हो गया, ठीक है। उसके बाद देखिए इक्कीस और चौंतीस के बीच में तेरह का गैप है, तो ये आठ और पाँच, तेरह को आठ और पाँच तेरह हो गया, तेरह का गैप कर दिया इक्कीस और चौंतीस के बीच में। उसी प्रकार अगला जो आपका होगा नेक्स्ट what, तो तेरह प्लस आठ, आठ और तीन ही होते हैं ग्यारह, मतलब इक्कीस, इक्कीस प्लस क्या करेंगे चौंतीस, इक्कीस प्लस चौंतीस करेंगे तो आएगा पचपन। तो इसका आंसर राइट हो जाएगा डी, पचपन। I hope आपको समझ आ रहा होगा। समझ आ रहा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगली बात करें हम, देखिए क्वेश्चन कह रहा है three four ten thirty three next what, तो इसका आंसर आपका होने वाला है पिन कमेंट में बिल्कुल बताइएगा इसका आंसर, ठीक है। अगला हम बात करते हैं सातवें क्वेश्चन की, यदि किसी संख्या में 18 जोड़ देने से इसके अंक पलट जाते हैं तो वह संख्या कौन सी होगी। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं वो नंबर कैसा होगा। देखिए जैसे मतलब 27 में अगर प्लस करेंगे 18 तो ये पलट रहा है, आठ सात पंद्रह और दो और एक तीन एक चार, पैंतालीस हो रहा है, ये तो नहीं पलट रहा है। पलटने का मतलब ये है कि सात इधर आ जाए, दो इधर आ जाए, ठीक है, ऐसे पलटना है 18 प्लस करके, जो कि नामुमकिन है। चौंतीस में देखते हैं, चौंतीस प्लस आठ अठारह, आठ चार बारह, तीन एक चार एक पाँच, बावन, ये भी नहीं हो रहा है, ठीक है। उसके अलावा पैंतालीस में देखते हैं, आठ पाँच तेरह, तीन चार एक पाँच एक छः, बिल्कुल नहीं हो रहा है। अगला सत्तावन देखते हैं, आठ सात पंद्रह, ठीक है, चार एक पाँच एक छः एक सात, ये हो रहा है, तो आंसर डी हो गया, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला है, यदि किसी कूट में थ्रेड शब्द को सिक्वेंस की तरह से लिखते हैं तो उसकी कूट में नंबर को किस प्रकार से लिखेंगे। सबसे पहले इस क्वेश्चन को ध्यान दीजिए, क्या बोल रहा है, थ्रेड को क्या बोल रहा है ये लिखने को, थ्रेड को बोल रहा है ये सीक्वेंस, मतलब टी से पहले क्या आता है एस, एच से पहले आई, आर से पहले ओ, एफ से देखिए ई से पहले ई के बाद एफ, ए से पहले ए के ए से पहले जेड आता है, क्योंकि जेड आएगा जब भी तो ए आएगा ना, उसका डी के बाद ई, ठीक है। तो उसी प्रकार नंबर की बात, तो नंबर की बात करें तो नंबर को कैसे लिख सकते हैं। देखिए एस के बाद टी दिया हुआ है यहाँ पे, यहाँ एस के बाद टी दिया हुआ है, तो देखिए एन के बाद क्या हो जाएगा आपका एम, तो एम, तो आपका देखिए ये भी है एम है और यहाँ एम है, ये वाला तो नहीं होगा, कटक कर दीजिए, ठीक है, ये वाला। अगला देखते हैं, एच के बाद आई आता है, एच के बाद आई, तो देखिए यू के बाद वी आता है, वी यहाँ भी है और मतलब इसमें नहीं है, ये आपका ए आंसर हो गया। अगले की बात करते हैं हम नौवां, तो क्या है, निम्नलिखित में से किससे न्यूनतम मान प्राप्त होगा, आधे का आधा, एक तिहाई का एक तिहाई, एक तिहाई का दो तिहाई, आधे का चौथाई। आधे का आधा से हमें न्यूनतम मान नहीं होगा, क्योंकि आधा मान लीजिए कुछ भी ले लीजिए, मतलब चार मान लीजिए, चार का आधा क्या हो जाए टू, टू का आधा क्या होगा, टू का आधा क्या हो जाएगा वन। अगला एक तिहाई का एक तिहाई, हाँ एक तिहाई का एक तिहाई हो सकता है, तो ये आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, लास्ट क्वेश्चन, यदि फॉरेस्ट one three four eight six seven लिखा जाए तो नियर को nine eight two four, tie को सेवन फाइव एट और रोटेशन को क्या लिखेंगे, रोटेशन को क्या लिखेंगे। तो देखिए आंसर क्वेश्चन में ही छुपा हुआ है। सबसे पहले आपको क्या देखना है, देखिए क्या दिया हुआ है, ओ दिया हुआ है, देखिए ओ का वैल्यू यहाँ पे थ्री दिया हुआ है, तो देखिए थ्री आ गया, ठीक है। उसके बाद आर दिया हुआ है, आर का वैल्यू देखिए यहाँ पे फोर दिया हुआ है, यहाँ भी आर है, यहाँ भी आर का वैल्यू फोर दिया हुआ है, मतलब फोर हो गया, ठीक है। थ्री फोर, थ्री फोर इसमें भी है, इसमें भी है, ठीक है। अगले क्वेश्चन अब देखते हैं, उसके बाद क्या हुआ है, ए, ए की वैल्यू क्या दिया हुआ है यहाँ पे आपको, ए की वैल्यू दिया हुआ है टू, ठीक है। तो देखिए टू यहाँ भी है और यहाँ भी है। अगला देखते हैं, ये वाला, ये वाला तो नहीं होगा, आपको पता चल ही गया हुआ। तो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं हम, तो इस वाले की बात करें तो अगला देखिए आपका टी है, तो टी का यहाँ पे देखिए टी का दे रखा है सेवन, तो देखिए सेवन भी है इसमें और आपका इसमें भी है, नहीं है इसमें फाइव दे रखा है चौथे नंबर का, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा डी। तो ये आपका एसएससी लेवल का क्वेश्चन था जो कि आया था 2021 और 22 में। तो I hope आपको पसंद आया हुआ क्वेश्चन और आंसर। तो ऐसे ही क्वेश्चन आंसर को जानने के लिए आप क्या करें, चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और इसके आंसर देख सकते हैं आपका नीचे सारे दिए हुए हैं, देख सकते हैं ये सारे आपका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इस ऐसे ही क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते रहिए। और अगर और भी वीडियो ऐसे चाहिए तो आप मेरे चैनल पे जाइए visionpoint 2025 और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही चैनल पे मैं आपके लिए ऐसे क्वेश्चन लाते रहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।